आईए अब exercise 5.2 का question number 13 solve करते हैं और यह question कुछ इस तरह से है How many 3 digits number are divisible by 7? यानि 3 digits के ऐसे कितनी numbers हैं जो 7 से divide हो सकते हैं तो हम जानते हैं कि सबसे छोटा 3 digit number जो की 7 से divisible है वो है 105 और next time होगी 112 इसी तरह से 119 और last 3 digit number जो की 7 से divisible है वो है 994 तो यह हमारी AP है और इस AP में हमें यह बताना है कि कितनी terms हैं तो आएए सबसे पहले इस AP का जो first term है वो collect करते हैं वो है 105, common difference obviously 7 है और इस AP की जो last term है वो है 994 तो अब हम general term का use करके इस AP की जो इस AP में कितनी terms हैं वो easily calculate कर सकते हैं general term होती है AN equals to A plus N minus 1 into D यहाँ पर हम देखते हैं कि A जो है वो है 105 N मालूम नहीं D की value मालूम है 7 और AN जो है वो है 994 इसको हम sort कर सकते हैं इस तरह चे 7 N minus 7 यहाँ पर है 105 यहाँ है 994 इसको अगर calculate करें तो यह होगा 7 N equals to 994 plus 7 minus 105 और 994 में जब हम 7 को add करते हैं तो होगा 1001 यहाँ पर है minus 105 और जब 1001 में से हम 105 को subject करेंगे तो यह आएगा 896 तो जो 7 N है वो equal है 896 तो N equal है 896 over 7 7 से हम 896 को divide करेंगे तो आएगा 128 तो इस AP में जो करेंगे तो Crystal numbers of the terms है वो है 128 तो हम यहाँ पलेक सकते है so there are 128 three digit numbers which are divisible by 7 this is the solution of the question Thank you.